HI FRIENDS, जब बच्चे छोटे होते हैं तब बच्चे के पेट में गैस बनना आम बात होती है, क्योंकि बच्चा अभी छोटा है, उसका डाइजेस्ट सिस्टम बन रहा है, जिसके कारण उसे गैस बनती ही है। बेबीज जो होते हैं वो दिन में तेरह से इक्कीस बार गैस पास कर सकते हैं। पहले जानते हैं कि बच्चे के पेट में जो गैस है वो क्यों बनती है। जब बच्चा ब्रेस्ट फीड या बॉटल से दूध लेता है, अगर उसके मुंह में निप्पल अगर सही नहीं डला तब भी उसके जो मुंह में दूध के साथ साथ हवा भर जाती है, जिसके कारण उसे गैस की प्रॉब्लम आ जाती है। कई बार बच्चे को हम पैसिफियर सक करने के लिए देते हैं, जब बच्चा बहुत ज़ोर ज़ोर से रोता है तब भी उसके अंदर हवा चली जाती है, जो अंदर जाकर गैस का रूप ले लेती है। इन्हीं कारणों की वजह से बच्चे के पेट में गैस बन जाती है। अगर बच्चे के पेट में हवा चली जाती है तो वे बर्प लेते हैं या कभी-कभी तो बहुत रोते हैं। उनका जो पेट है वो काफ़ी हार्ड हो जाता है, फाट मारते हैं और बच्चे तो कई बार अगर उनके गैस निकलती नहीं है तो बहुत ज़ोर-ज़ोर से रोते भी हैं। अगर आपका बच्चा गैस पास करते वक्त थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करता है और फिर वो खुश हो जाता है तब ये नॉर्मल है, क्योंकि बच्चे की जो गैस है वो पास हो रही है। अगर बच्चे की गैस पास नहीं होगी तो बच्चा बहुत रोता है। जब एक बार आपके बच्चे का डाइजेस्ट सिस्टम बन जाएगा तब गैस की प्रॉब्लम भी कम हो जाती है। How to help your baby feel better. आप अपने बच्चे को बेटर कैसे फील करवा सकती हो कि वो आसानी से गैस भी पास कर सके, उसे कोई प्रॉब्लम ना हो। उसके मैं आपको कुछ टिप्स बताऊंगी, इन्हें फॉलो कीजिए और अपने बच्चे को गैस से राहत दिलाइए। सबसे पहला टिप ये है कि चेक फीडिंग पोजीशन। पहले तो आपको बच्चे को जब आप फीड करवा रही हैं वो पोजीशन बहुत सही रखनी है। आपको उस समय बच्चे का जो सर है उसके पेट से हमेशा ऊंचा रखें। इस तरह दूध पेट के निचले हिस्से में चला जाएगा और हवा ऊपर तक जाती है, जिससे उसे आसानी से बर्प यानी कि डकार आता है। आप इसके लिए नर्सिंग पिलो की हेल्प भी ले सकती हैं। और जब आप बच्चे को बॉटल से दूध दे रही हैं तब आपको उसमें बबल्स नहीं बनने देने उसकी बॉटल में। कई बार क्या होता है कि हम बॉटल में दूध डालकर उसे शेक करते हैं, हमें उसके शेक भी नहीं करना क्योंकि उसमें फिर वो हवा भर जाती है अगर आप उसे शेक करोगे। और जब बच्चा दूध पी रहा है तब भी आपको बॉटल में बबल्स बनने से रोकना है। वो कैसे हो सकता है? आपको बॉटल को थोड़ा सा पीछे झुकाकर फिर पकड़ना है, इससे बॉटल में बबल्स नहीं बनेगी। नेक्स्ट टिप ये है कि burp your baby after each feed. आपको अपने बच्चे को फीड करवाने के बाद यानी कि दूध देने के बाद उसे बर्प जरूर करवाना है। वो कैसे करवाओगे आप? आपको बच्चे को अपने शोल्डर पर ऐसे लगा लेना है और बच्चे की पीठ को धीरे-धीरे ऐसे ऐसे हल्के हाथों से मसलिए। आपको ऐसा 10-15 मिनट तक करना है। आप देखोगे बच्चा बर्फ ले लेगा और बच्चे का जो दूध है वो डाइजेस्ट हो जाता है, फिर उसे गैस की प्रॉब्लम नहीं होती। इसीलिए बच्चे को ढकार दिलाना बहुत ज़रूरी होता है। नेक्स्ट टिप है cycle play. This activity is quite a fun moment for a baby. ये एक मज़ेदार खेल होता है बच्चे के साथ। आपको अपने बच्चे की हल्की सी मालिश करनी है और उनके पैरों को आगे पीछे करना है साइकिल की तरह। इसे Cycle exercise भी कहते हैं। आपको बच्चे को जैसे साइकिल चलाते हैं ऐसे उसके जो लेग्स हैं उसे पेट पर लेके जाइए और फिर सीधे कीजिए। इस तरह भी बच्चे की गैस निकलने में हेल्प होती है और बच्चा ठीक फील करता है इसके बाद। अगर आपके बच्चे को गैस बन रही है तब आप ये तरीका भी ज़रूर अपनाएं अपने बच्चे के लिए। नेक्स्ट टिप है infant colic. During the first four month आपके बच्चे का पेट दर्द भी हो सकता है। इसकी निशानी क्या होती है? इसकी निशानी होती है कि बच्चा बिना वजह से बहुत ज़ोर से रोता है। इसीलिए अगर आपका बच्चा ज़्यादा रो रहा है तब हो सकता है कि उसका पेट दर्द हो रहा हो। इसीलिए आपको इन टिप्स को फॉलो करना है ताकि आपके बच्चे की पेट की कोई प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि अगर गैस बन गई तो उससे कई बार दर्द भी होने लग जाता है। इसीलिए अगर ऐसा हो रहा है तब अपने डॉक्टर को एक बार ज़रूर मिलिए, उन्हें अपने बच्चे को ज़रूर दिखाएं, क्योंकि अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम हो रही है, उसके पेट दर्द हो रहा है, तब डॉक्टर उससे मेडिसिन दे देंगे। तो ये थे कुछ टिप्स जिसे अपनाकर आप अपने बच्चे की गैस की प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। Do you have any other ways to relieve a baby from gas? अगर आपके पास इसके अलावा और भी कोई बच्चे की गैस को रिलीव करने के लिए कोई उपाय है तब हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर वीडियो पसंद आए हो तो hit the like button and share this with your friend and family, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.